अस्सलाम वालेकुम class, today's our topic is about parental development and birth. अब क्लास जो हमारे पास ह्यूमन बीइंग होते हैं वो दो चीज़ों में डिवाइड हुए होते हैं उनके डेवलपमेंट। नंबर वन हमारे पास आ जाते हैं प्रीनेटल और दूसरा हमारे पास होता है प्रोस पोस्टनेटेड। अब क्लास प्रीनेटल हमारे पास क्या होता है, बिफोर बर्थ का जो टाइम पीरियड होता है, और पोस्टनेटल हमारे पास पोस्टनेटेड हमारे पास होता है आफ्टर बर्थ का जो टाइम पीरियड होता है। जो क्लास प्रीनेटेड है इन्होंने कहा ये अपनी लाइफ जो है वो स्टार्ट करता है एज अ जाइगोट, और फिर क्लास ये एक सेल्स की बॉल में कन्वर्ट हो जाते हैं जिसे हम क्या कहते हैं मोरुला। मोरुला जो सा है क्लास आगे क्या होता है कन्वर्ट, उसके अंदर फर्दर डिवीजन होती है और वो क्लास कन्वर्ट हो जाता है ब्लास्टोसिस्ट के अंदर। और क्लास ये ब्लास्टोसिस्ट जो सा होता है फिर आगे इम्प्लांट हो जाता है यूट्रस की लाइनिंग के अंदर, जिसे हम क्या कहते हैं एंडोमेट्रियम कहते हैं। यूट्रस की जो सी एक लेयर होती है जिसे एंडोमेट्रियम कहते हैं, उसके अंदर ये इम्प्लांट हो जाता है, जहाँ पे ये फर्दर उसकी डेवलपमेंट जो सी है एज ए एम्ब्रियो कंप्लीट होगी। अब क्लास सेकंड वीक से लेके जब फर्टिलाइजेशन स्टार्ट होती है, end of the eight week, eight week का जब एंड होता है तो क्लास हम इसको क्या बोलते हैं, हमारे पास क्या बन जाता है जाइगोट। ये जो ब्लास्टोसिस्ट है सॉरी एम्ब्रियो में कन्वर्ट हो जाता है, ब्लास्टोसिस्ट एम्ब्रियो में कन्वर्ट हो जाता है। जो नाइन्थ वीक से हमारे पास बर्थ तक की क्लास स्टेज होती है उसे हम फीटस बोलते हैं। नाइन्थ वीक से जो बर्थ तक की होगी उसे हम कहेंगे फीटस। उसके बाद क्लास आफ्टर बर्थ हम इसको क्या कहेंगे, जब उसकी बर्थ हो जाएगी न्यू बॉर्न कहेंगे या फिर बेबी कहेंगे। अब क्लास जो हमारे पास थ्री मंथ्स का पीरियड होता है, क्योंकि टोटल हमारे पास नाइन मंथ होते हैं, तो प्रेगनेंसी के तीन मंथ का पीरियड जब कंप्लीट होता है उसे एक ट्राइमेस्टर कहते हैं। यानी कि first three months first trimester, second three month second trimester, third three month third trimester. तो क्लास इसके थ्री ट्राइमेस्टर होते हैं। अब क्लास जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है उसके अंदर फर्टिलाइजेशन होती है और क्लास इस ट्राइमेस्टर के दौरान बहुत सारे ऑर्गन जो उनसे न्यू बन जाते हैं। और क्लास जो नेक्स्ट टू हमारे पास ट्राइमेस्टर होते हैं वो पीरियड ऑफ ग्रोथ होते हैं फीटस के, यानी कि उसमें क्या होता है ग्रोथ जो उनसी फीटस की कंप्लीट होती है। अब क्लास फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर क्या होता है, अब क्लास फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर फर्टिलाइजेशन होती है यूट्रस ट्यूब के अंदर अपर थर्ड पार्ट के अंदर। ये क्लास हम मैंने पहले ही बता दिया था जब हम लोग फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम स्टडी कर रहे थे। जाइगोट जो है उसके अंदर क्लास बहुत सारी क्लेवेज होती है और फिर जो है वो डाउन the tube move करता है और किसमें कन्वर्ट एक बॉल में कन्वर्ट हो जाता है जो सेल्स की बनी होती है, जिसे हम क्या कहते हैं मोरुला। फोर्थ डे पे क्या होता है, it is develop into fifty से लेके वन फिफ्टी सेल्स की एक बॉल के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, जिसको हम क्या कहते हैं ब्लास्टूला। और इस बॉल को हम क्या कहेंगे, इस स्टेज को हम लोग क्या कहेंगे ब्लास्टोसिस्ट। इस स्टेज को हम लोग ब्लास्टोसिस्ट बोलेंगे। जो क्लास एडहेयर होगी यानी कि अटैच हो जाएगी और इम्प्लांट होगी यूट्रस यूट्राइन वॉल के साथ, वहाँ पे क्लास उसकी फर्दर डेवलपमेंट शुरू होगी। अब क्लास आउटर सेल्स जो ब्लास्टोसिस्ट के होते हैं उसको हम क्या कहते हैं ट्रोफोब्लास्ट बोलते हैं।
और ये क्या होता है? इनेट दी एंडोमेट्रियम। अब ये क्लास एंडोमेट्रियम के अंदर, यानी कि एंडोमेट्रियम हमारे पास क्या होती है? क्लास इनर लेयर होती है यूट्राइन की, यूट्रस की। अब क्लास वहाँ यूट्रस के अंदर क्या होता है? इम्प्लांटेशन होती है और फर्टिलाइजेशन यूट्रस ट्यूब के अंदर होती है। तो क्लास जब वो इम्प्लांटेशन जो सी है वो कंप्लीट होगी इलेवन से ट्वेल्व डेज़ के अंदर फर्टिलाइजेशन के बाद। फर्टिलाइजेशन के बाद क्लास यानी कि स्पर्म जब उसके अंदर एंटर हो जाएगा तो ग्यारह से बारह दिन के अंदर इम्प्लांट हो जाएगा and female said to be pregnant. और जब वो क्लास इम्प्लांट हो जाएगा तब फीमेल जो सी है उसको प्रेगनेंट कहा जाएगा, यानी कि तब प्रेगनेंसी शो होगी। अब क्लास अर्ली एम्ब्रियो के अंदर ज़्यादातर जो सेल्स होते हैं वो एम्ब्रियो की बॉडी को नहीं बना रहे होते, उनकी उसके अंदर कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होती, बल्कि वो क्या करते हैं, वो सपोर्टिव और प्रोटेक्टिव मेम्ब्रेन बना रहे होते हैं। जो क्लास इनर सेल्स होते हैं वो क्या करते हैं, give rise to embryonic body. सिर्फ क्लास इनर सेल जो उनसे होते हैं वो एम्ब्रियोनिक बॉडी बनाते हैं, एम्ब्रियो की बॉडी बनाते हैं। और पहले वो अरेंज होते हैं एक फ्लैट शीट के अंदर और फिर क्लास उनके अंदर गैस्ट्रुलेशन स्टार्ट हो जाता है। अब क्लास ये इनर सेल जो उनसे हैं वो गैस्ट्रुलेशन के अंदर चले जाएंगे। गैस्ट्रुलेशन क्या होता है क्लास? ब्लास्टुला के बाद हमारे पास क्या बनता है, हमारे पास गैस्ट्रुला बनता है। तो वो प्रोसेस क्लास जो ब्लास्टुला को कन्वर्ट करवाता है, ब्लास्टुला को कन्वर्ट करवाता है गैस्ट्रुला के अंदर, उसको क्लास हम लोग क्या कहते हैं, गैस्ट्रुलेशन। अब क्लास गैस्ट्रुला जब हमारे पास बन जाएगा गैस्ट्रुलेशन के अंदर, उन्होंने कहा है क्लास गैस्ट्रुला जो है वो कंप्लीट होगा। कंप्लीट होने के बाद rest of the first trimester, जो क्लास बाकी ट्राइमेस्टर जो सा बचेगा, फर्स्ट ट्राइमेस्टर का जो पार्ट बचेगा, टाइम बचेगा, उसके अंदर क्या होता है क्लास ऑर्गेनोजेनेसिस शुरू हो जाती है और ग्रोथ शुरू हो जाती है। अब क्लास ग्रोथ क्या होता है, वो बढ़ना शुरू हो जाएगा। ऑर्गेनोजेनेसिस क्या होता है क्लास, ऑर्गन्स बनना शुरू हो जाते हैं। अब क्लास उन्होंने कहा है, अब क्लास डिफरेंट यहाँ पे इंडक्टिव टिश्यूज प्रेजेंट होते हैं, रेगुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट होते हैं, जो कि जो क्या करते हैं, ऑर्गन सिस्टम को शेप प्रोवाइड करते हैं। ऑर्गन सिस्टम जो न्यू एम्ब्रियो के अंदर बनने होते हैं उन सबको शेप प्रोवाइड करेंगे। तो क्लास फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर हम लोगों ने सबसे पहले याद रखना है मोरुला बनता है, ब्लास्टूला बनेगा, उसके बाद क्लास हमारे पास इम्प्लांटेशन होगी, उसके बाद क्लास हमारे पास आएगा इम्प्लांटेशन के बाद हमारे पास गैस्ट्रूला होगा, गैस्ट्रूला के पास बाद क्लास हमारे पास ऑर्गन ऑर्गेनोजेनेसिस शुरू हो जाएगा। नेक्स्ट क्लास हम लोग सेकंड ट्राइमेस्टर देखते हैं। अब क्लास फर्स्ट ट्राइमेस्टर हमारे पास थ्री मंथ का था, फोर्थ ट्राइमेस्टर शुरू हो जाएगा। अब क्लास इसमें यानी कि second second trimester fourth month से स्टार्ट होगा, फोर फाइव सिक्स मंथ आएंगे इसमें। अब क्लास सेकंड ट्राइमेस्टर के अंदर फीटल फीटस की बहुत ज़्यादा ग्रोथ हो चुकी होगी। जो क्लास जो मदर होगी अब वो जो सी है फीटस की मूवमेंट जो सी है वो क्या कर सकती है, वो फील कर सकती है, देख सकती है। अब उन्होंने कहा हार्ट बीट जो सी है वो भी सुनी जा सकती है स्टेटोस्कोप की मदद से। और क्लास सिक्स मंथ के अंदर, ये फोर्थ मंथ का था, सिक्स मंथ के अंदर क्या होगा, अपर एंड लोअर आईलिड जो सी है वो सेपरेट होगी, यानी कि क्लास आइज़ की अपर और लोअर आईलिड सेपरेट हो जाएगी, आईलिशेस इसकी बनना शुरू हो जाएंगी। सेवन मंथ के अंदर क्लास वो आइज़ ओपन करना शुरू हो जाएगा, बोन्स जो सी हैं वो बनना शुरू हो जाएंगी। अब क्लास ऑसिफाई क्या होता है, ऑसिफाई वो प्रोसेस होता है जिससे हमारे पास बोन्स बनते हैं, कार्टिलेज बनता है।
अब क्लास थर्ड ट्राइमेस्टर हमारे पास कहाँ कहाँ से कहाँ तक होता है? ये सेवन मंथ से लेके बर्थ तक हमारे पास थर्ड ट्राइमेस्टर होता है। इसमें क्या होता है क्लास हमारे पास इन्होंने कहा है। अब क्लास इसके अंदर थर्ड ट्राइमेस्टर के अंदर फीटस जो है वो इतना डेवलप उसके अंदर डेवलपमेंट हो चुकी होती है। फीटस जो है क्लास इतना सुफिशिएंट जो है वो एक इतना डेवलप हो चुका होगा कि अगर वो क्लास उसकी यहाँ पे प्री मेच्योर बर्थ हो जाती है प्री मेच्योर का मतलब होता है अगर टाइम से पहले वो यानी कि अपने एट मंथ कंप्लीट करने से पहले उसकी बर्थ हो जाती है तो क्लास वो सर्वाइव कर जाएगा क्योंकि उसके अंदर क्लास सर्कुलेटरी और रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है वो बन चुके हैं। अब क्लास उन्होंने कहा during last month fetus weight double last month पे क्या होगा? क्योंकि क्लास ये थर्ड ट्राइमेस्टर है तो इसमें लास्ट मंथ आते हैं तो फीटस का वेट जो है वो डबल हो चुका होगा। अब क्लास यहाँ पे हमारे पास है प्लेसेंटा जो है एक्सचेंज साइज और हार्मोन भी इसके अंदर प्रोड्यूस हो रहे होते हैं प्लेसेंटा हम लोग देख लेते हैं। अब क्लास लेंथी प्रेगनेंसी करेक्टरिस्टिक जो से हैं वो पॉसिबल हैं डिफरेंट मैमल्स के अंदर, जैसे क्लास रेप्टाइल्स के अंदर उन्होंने कहा है थोड़ी प्रेगनेंसी लेंथी होती है इस वजह से क्योंकि क्लास डिफरेंट एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन जो सी होती है उनकी डिफरेंट लेयर्स होती हैं, जैसे क्लास उसमें एमनियन आ जाता है यॉक सैक बनाना होता है कोरियन एल एन ट्वाइस भी आ जाता है। अब क्लास ये जो लास्ट वाली टू लेयर्स हैं ये क्या करती हैं, ये प्लेसेंटा बनाती हैं, ये एम्ब्रियोनिक प्लेसेंटा बनाने में हेल्प आउट करती हैं। और क्ला, क्लास प्लेसेंटा हमारे पास क्या होता है, वो ऑर्गन क्लास जो क्या करता है, जो एम्ब्रियो को या फीटस को प्रेगनेंसी पूरी प्रेगनेंसी के दौरान क्या करता है, कैरी करता है। वहाँ पे गैस न्यूट्रिएंट वेस्ट एक्सचेंज हो रहा होता है मैटरनल मैटरनल यानी कि मदर और फीटस सिस्टम के दरमियान में, यानी कि फीटस जो सा होता है क्योंकि क्लास मैटरनल मदर से ही जो सा न्यूट्रिएंट ट्रांसफ़र होते हैं, किसके ज़रिए, प्लेसेंटा के अंदर ट्रांसफ़र होते हैं और वहाँ से फीटस लेता है। और जो वेस्ट होता है वो भी क्लास जो सा है प्लेसेंटा में ट्रांसफ़र होगा और वो मैटरनल में ट्रांसफ़र करेगा यानी कि मदर के पास। नेक्स्ट क्लास यहाँ पे इन्होंने कहा finger like projection come out from the blastocyst during implantation. अब क्लास यहाँ पे आ जाता है, जब भी क्लास ये यूट्राइन वॉल जो सी होती है इसके अंदर क्योंकि इम्प्लांटेशन होती है, यानी कि यूट्रस के अंदर इम्प्लांटेशन होती है यूट्राइन वॉल एंडोमेट्रियम के अंदर, तो जब क्लास ये ये आके इम्प्लांट हो जाता है, जो सबसे पहले इम्प्लांट कौन होता है, हमने पीछे पढ़ा है ब्लास्टोसिस्ट प्लांट होता है, बाद में क्लास ये फीटस बनता है। तो क्लास ब्लास्टोसिस्ट जब इम्प्लांट होता है उन्होंने कहा है एंड डेवलप इनटू अ, इसके अंदर से एक प्रोजेक्शन निकलती है। अब क्लास ये हमारे पास फीटस है, इसके अंदर से कहाँ से ये एक प्रोजेक्शन यहाँ से दो तरफ से निकल रही है, ठीक है। उन्होंने कहा ये जो है ये क्या बना देता है, कोरियोनिक विलाई बना देते हैं। और ये क्या होता है, इस it have embryonic blood vessels. अब क्लास ये जो है इसने ये सारा जो सिस्टम हमारे पास है ये क्या है, कोरियोनिक विलाई इसने बना दिया है। ये पूरा का पूरा जो है हमारे पास ये सारी कोरियोनिक विलाई हैं। उन्होंने कहा ये सारी जो सी ब्लड वेसल्स होती हैं ये हमेशा मदर्स के साथ मर्ज नहीं होंगी, अटैच नहीं होंगी, उससे बिल्कुल सेपरेट रहती हैं पूरी प्रेगनेंसी में। और क्लास इन्होंने कहा है बस एक हमारे पास कनेक्शन होता है, वो हमारे पास होता है एम्ब्रियोनिक कॉर्ड।
सॉरी एम्बेलिकल कॉर्ड होता है। एम्बेलिकल कॉर्ड क्लास क्या होता है? ये प्लेसेंटा को कनेक्ट कर रहा होता है। ये हमारे पास फीटस है, ये यहाँ से जा रहा है क्लास इसके एब्डोमिन में, यानी कि पेट में। तो क्लास ये जो पूरा फीटस है, ये कहीं पे भी इसके साथ हमें कनेक्शन नहीं नजर आ रहा है, बस प्लेसेंटा के साथ कहाँ पे कनेक्शन नजर आ रहा है, यहाँ पे जहाँ पे हमारे पास एम्बेलिकल कॉर्ड है। एम्बेलिकल कॉर्ड क्लास उन्होंने कहा है, एम्बेलिकल कॉर्ड के हमारे पास टू एम्बेलिकल एक आर्टरी होती है, टू एम्बेलिकल आर्टरी होती है और वन एम्बेलिकल वेन जो सी होती है वो प्रेजेंट होती है इसके अंदर। अब क्लास बर्थ या एंड ऑफ द एंड भी बोलते हैं या फिर बिगनिंग भी इसको बोलते हैं। अब क्लास यानी कि प्रेगनेंसी का एंड और जो हमारे पास न्यू न्यू बॉर्न है उसकी बिगनिंग स्टार्ट हो जाती है। उन्होंने कहा 266 डेज फर्टिलाइजेशन के बाद जो सा है वो बर्थ होता है, या फिर हम लोग कह सकते हैं कि टू अगर हम लोग मेंस्ट्रुअल साइकिल से पीरियड से अगर काउंट करें तो 280 डेज़ के बाद ह्यूमन इन्फेंट जो सा है वो बॉर्न करते हैं। उसको क्लास हम लोग क्या कहते हैं? अब क्लास जब हमारे पास वो बॉर्न हो रहा होगा तो इस सिचुएशन को हम लोग पार्ट्यूरेशन कहेंगे। पार्ट्यूरेशन यानी कि लेबर कहते हैं। इसके दौरान होता क्या है हमारे पास, सबसे पहले क्लास हमारे पास होता है जो यूट्राइन है वो उसके मसल बिगेन टू कॉन्ट्रैक्ट, वो कॉन्ट्रैक्ट होना शुरू हो जाते हैं, सुकड़ना शुरू हो जाते हैं। सर्विक्स डायलेट और ओपन, जो सर्विक्स होती है क्लास, सर्विक्स हमारे पास क्या होती है, जो जो हमारे पास जो वेजाइना यूट्रस को कनेक्ट करती है, तो क्लास सर्विक्स जो सा है वो डायलेट यानी कि ओपन होना शुरू हो जाएगा। उसके बाद क्या होगा, एक क्लास हार्मोन जो सा होता है रिलैक्सिन जो सा है वो प्रोड्यूस होगा। प्रोड्यू कौन प्रोड्यूस करेगा उसे, ओवरीज एंड प्लेसेंटा दोनों उसको प्रोड्यूस करेंगे। अब वो क्या करेगा क्लास, ओवरी जब उसको प्रोड्यूस करेगी तो प्लेसेंटा जो सा है क्लास वो मदर से सेपरेट होना शुरू हो जाएगा। अब क्लास इस इस हार्मोन से जो मदर का हमारे पास पेल्विक बोन है वो प्लेसेंटा के साथ से सेपरेट होना यानी कि अलग होना शुरू हो जाएगा। और जो जो हमारे पास फीटस होगा वो कहाँ पे पास होना शुरू हो जाएगा, वो बर्थ केनाल के अंदर एंटर हो जाएगा। अब क्लास ये जो हमारे पास पार्ट्यूरेशन होती है यानी कि लेबर होता है, ये हमारे पास चेंजिंग हार्मोन की वजह से एक्टिवेट होता है यानी कि स्टार्ट होता है। यानी कि क्लास जब भी टाइम होगा तो क्या होगा, जो पिट्यूटरी ग्लैंड होंगे ए टी सी एच हमारे पास होते हैं वो रिलीज करेंगे ए टी सी एच यानी कि एड्रीनो कोर्टिको ट्रॉफिन हार्मोन। ये क्या करेंगे, ये क्लास फोर्स करेंगे एड्रीनल ग्लैंड को कि वो सक्रीट करें स्टीरॉयड। स्टीरॉयड जो है वो क्लास स्टिमुलेट यानी कि फोर्स करेंगे हमारे पास उसको प्लेसेंटा को, साथ में पिट्यूटरी मदर के पिट्यूटरी ग्लैंड को कि वो दोनों सक्रीट करें। जो प्लेसेंटा होगा वो सक्रीट करेगा प्रोस्टाग्लैंडिन सक्रीट करेगा, और जो क्लास हमारे पास पिट्यूटरी होगा वो सक्रीट करेगा ऑक्सीटोसिन, ऑक्सीटोसिन जो उनसे सक्रीट करेगा। ये दोनों हार्मोन की वजह से क्लास जो यूट्रस के पावरफुल मसल होते हैं वो स्ट्रांगली पूरी पावर के साथ क्या करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। अब क्लास उन्होंने कहा है ये जो सी हमारे पास सारा लेबर है ये टू टू से लेके एटीन आवर्स तक का होता है और क्लास इसके अंदर अंदर लेंथ वाइज भी ये ज़्यादा होता जाता है और इसकी फ्रीक्वेंसी जो जो सी है वो बढ़ती जाती है। यानी कि टू से एटीन और ये क्या होता जाएगा, ये लेबर जो सी है इसकी क्योंकि हार्मोन सक्रीट होते जा रहे हैं तो क्लास ये जो सी लेबर है वो ज़्यादा होती जाएगी। यानी कि जैसे जैसे टाइम पास होता जाएगा लेबर ज़्यादा होती जाएगी। नेक्स्ट है during this time cervix become fully dilated. अब क्लास ये जो हमारे पास सर्विक्स होती है, डायलेट का मतलब होता है ओपन होना, सर्विक्स ओपन होगा, एमनियोटिक सैक जो सा होता है क्लास वो रप्चर हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। ऑलमोस्ट वन आवर के अंदर जो हमारे पास क्या होगा, बेबी जो सा है वो यूट्रस से एक्सपेल हो जाएगा। जैसे ही क्लास बेबी जो सा इमर्ज होगा, uterine contraction continue to expel after birth. After birth जो सा है क्या होगा, वो यूट्राइन क्या करेगी, उसकी कंट्रैक्शन जो सी अभी भी क्लास कंटिन्यू रहेगी ताकि जितना भी वो आफ्टर बर्थ है वो भी बॉडी से एक्सपेल हो जाए। नेक्स्ट क्लास हमारे पास आ जाता है एम्बेलिकल कॉर्ड जो सी होती है इसके अंदर, यानी कि जो बेबी के एब्डोमेन के साथ अटैच होती है उसको क्या किया जाता है, उसको सेपरेट कर दिया जाता है। अब क्लास नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है मिल्क प्रोडक्शन एंड लैक्टिनेशन। अब इसमें मिल्क जो सा होता है वो क्लास सक्रीट होता है मेमोरी मेमोरी ग्लैंड से सक्रीट होता है और क्लास मिल्क जो सा होता है वो ब्रेस्ट से रिलीज हो रहा होता है। उन्होंने कहा these gland evolve from sweat gland of skin, यानी कि स्किन के स्वेट ग्लैंड से ये वाले क्लास हमारे पास ग्लैंड इवॉल्व होते हैं। अब क्लास प्रेगनेंसी के दौरान जो जो ब्रेस्ट होते हैं वो एनलार्ज हो जाते हैं, जिससे क्या होता है इस, क्योंकि क्लास उनके अंदर प्रोलैक्टिन हार्मोन जो सा होता है उसका लेवल इंक्रीज हो जाता है। अब क्लास आफ्टर बर्थ क्या होता है, क्योंकि प्लेसेंटा जो है वो बॉडी से बिफोर बर्थ क्लास प्लेसेंटा जो होता है वो दो हार्मोन प्रोड्यूस करता है, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन, जिसकी वजह से क्लास मिल्क जो होता है वो सिक्रीट नहीं हो रहा होता। आफ्टर बर्थ क्योंकि प्लेसेंटा जो है वो बॉडी से यूट्रस की यूट्रस से निकल जाता है, out of the body move करता है, तो हार्मोन की कंसंट्रेशन, दोनों हार्मोन की कंसंट्रेशन कम हो जाती है क्योंकि प्लेसेंटा नहीं है अब इनको सिक्रीट करने के लिए, तो क्लास मिल्क की प्रोडक्शन दोबारा स्टार्ट हो जाती है। अब क्लास मदर ब्रेस्ट से मिल्क तब तक सिक्रीट नहीं होता, one two three days after born, यानी कि मिल्क जो होता है वो सिक्रीट नहीं होता, बल्कि क्या चीज़ जो सिक्रीट हो रहा होता है उसको हम क्या कहते हैं, कोलेस्ट्रम। कोलेस्ट्रम बोलते हैं। कोलेस्ट्रम क्लास एक स्टिकी सी सिक्रीशन होती है, इसके अंदर प्रोटीन लेवल बहुत ज़्यादा हाई होता है और क्लास इसके अंदर बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक्स भी होती हैं मदर की तरफ से, मदर के बहुत ज़्यादा एंटीबॉडीज़ भी प्रेजेंट होती हैं। ये एंटीबॉडीज़ क्लास हमें पता है कि क्या करती हैं, फाइट करती हैं जर्म्स वगैरह के ख़िलाफ़। तो क्लास ये क्या करती हैं, बेबी का इम्यून सिस्टम जो होता है उसको और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर देती हैं। अब क्लास एक और प्रोसेस है इसके अंदर जो होता है, एक हमारे पास होता है लैक्सेटिव। लैक्सेटिव किसको कहते हैं, ये क्लास रिमूव करता है फैट फीटल वेस्ट जितना भी होता है वो क्लास लैक्सेटिव से के ज़रिए रिमूव हो जाता है। इसको क्लास हम लोग कहते हैं मिकोनियम बोलते हैं। जब क्लास वेस्ट ये वाला रिमूव हो रहा होता है इसको मिकोनियम बोलते हैं। अब क्लास मिकोनियम, मिकोनियम सबसे पहले देख लेते हैं। ये class thick green tar like substance होता है, जिसने क्या किया होता है क्लास बेबी प्रेगनेंसी के दौरान बेबी की इंटेस्टाइन के अंदर ये प्रेजेंट होता है।
अगर और क्लास ये क्या कर, ये जो सा होता है ये बेबी के बाउल मूवमेंट के अंदर, यानी कि क्लास जब excretory waste out of the body move कर रहा होता है तो ये क्या करता है, is not release in in baby bowels movement until after birth. After birth से पहले पहले जो सा है क्लास ये बाउल मूवमेंट के अंदर ये रिलीज नहीं होता। अब क्लास उस एक्सक्रीटरी वेस्ट को जो कि प्रेगनेंसी के दौरान उसके अंदर से जो सा है वो रिमूव नहीं हो रहा था, बेबी के अंदर ही प्रेजेंट रहता है, इसको हम लोग क्लास मिकोनियम कहते हैं। अब क्लास जो हमारे पास मदर वन से लेके थ्री डेज़ के अंदर कोलोस्ट्रम जो है वो सिक्रीट करती है, वो एज अ लैक्सेटिव काम करता है। लैक्सेटिव क्या कर, क्या होता है क्लास? लैक्सेटिव क्लास ये फैटल वेस्ट को रिमूव करता है, यानी कि क्लास जब बेबी जो है वो बॉर्न हो जाएगा, जब उसको जब कोलोस्ट्रम दिया जाएगा, यानी कि वो कोलोस्ट्रम जो है वो एज अ लैक्सेटिव भी काम करेगा, यानी कि क्लास उसके अंदर क्लास जो भी फैटल वेस्ट जो सा स्टोर हुआ होगा, यानी कि मिकोनियम जो है वो स्टोर हुआ होगा, वो भी क्या होगा, out of the body easily move कर जाएगा। और क्लास ये बेबी को कभी भी कॉन्स्टिपेशन वगैरह भी नहीं होने देगा। अब क्लास थ्री डेज़ के बाद क्या होगा, जो पिट्यूटरी ग्लैंड होगा वो क्या करेगा, प्रोलैक्टिन सक्रीट करेगा हार्मोन। ये क्या करेगा क्लास, ये मिल्क की प्रोडक्शन जो सी है वो करेगा, यानी कि अभी क्लास सिर्फ मिल्क प्रोड्यूस हुआ, सक्रीट नहीं हुआ। अब क्लास न्यू बॉर्न सक जब करना शुरू करेगा, इससे क्या होगा, स्टिमुलेट पिट्यूटरी, ये पिट्यूटरी को स्टिमुलेट करेगा नहीं कि वो क्या करे, कौन सा हार्मोन सक्रीट करे, प्रोलैक्टिन, साथ में ऑक्सीटोसिन। प्रोलैक्टिन से एक तो प्रोडक्शन मिल्क की ज़्यादा होगी और ऑक्सीटोसिन क्या काम करेगा क्लास, जो सा मेमोरी ग्लैंड है उससे मिल्क जो है उसकी सक्रीशन जो है, यानी कि वो out of the breast move करना स्टार्ट कर देगा। अब क्लास यहाँ पे हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट हो रहा है, वो हमारे पास है embryology. embryology जो है हमारे पास न्यू चैप्टर स्टार्ट हो गया। अब क्लास ये जो सा है ये हमारे पास दो मेन थ्योरीज जो सी हैं वहाँ से स्टार्ट हुआ था। सबसे पहले क्लास बायोलॉजिस्ट जो से थे, जो सेवनटीन और एटीन सेंचुरी के बायोलॉजिस्ट थे, वो उस, उनका बिलीव था प्री फॉर्मेशन के। अब क्लास प्री फॉर्मेशन क्या था, ये क्लास प्री फॉर्मेशन हम कहते हैं टोटल इन्फॉर्मेशन फ्रॉम गिमेट्स को, यानी कि क्लास गिमेट्स जो उनसे स्पर्म और एग हैं उनसे उनके उनसे आने वाली टोटल इन्फॉर्मेशन को। और दूसरा इन्होंने कहा था गिमेट्स जो उनसे होते हैं वो contain miniature version of all element present in adult. Class उन्होंने कहा कि जितने भी एलिमेंट्स एक एडल्ट के अंदर प्रेजेंट होते हैं उनका छोटा सा पार्ट यानी कि मिनिएचर कल्चर जो है उसकी सारी इन्फॉर्मेशन जेनेटिक मटीरियल जो है वो स्टोर होता है गिमेट्स के अंदर। अब क्लास स्टार्टिंग में हमारे पास सेवनटीन सेंचुरी में इसी के ऊपर सेवनटीन और एटीन सेंचुरी में प्री फॉर्मेशन के ऊपर बिलीव किया जाता था। मिड एटीन सेंचुरी के अंदर एक कॉम्पिटेटिंग जो सी हमारे पास कॉम्पिटिंग थ्योरी एक आई थी जिसे हम कहते हैं एपीजेनेसिस। एपीजेनेसिस ने बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी हासिल की थी। अब उसके अकॉर्डिंग टू एपीजेनेसिस हमारे पास क्या था कि egg maintain the material from which embryo built. उन्होंने कहा गेमीट से सिर्फ इंपॉर्टेंट नहीं होते बल्कि जो एग होता है एग के अंदर ही वो सारा मटीरियल प्रेजेंट होता है जिससे एम्ब्रियो जो सा होता है वो बनता है। अब क्लास दो थे, एक गेमीट्स जो से वो क्या करते हैं उनके अंदर इन्फॉर्मेशन होती है, एक जो एग का मटीरियल होता है उसके अंदर सारी इन्फॉर्मेशन होती है। एक होता है प्री फॉर्मेशन और एक हमारे पास आ जाता है एपीजेनेसिस। अब क्लास सेपरेटली दो साइंटिस्ट ने एक्सपेरिमेंट किए, एक का नाम हमारे पास था विलहेल्म रॉक्स 1888 के अंदर और 1892 के अंदर हमारे पास आ जाता है हेंस अब क्लास ये हैंस ड्रिश जो सा था इन, इसने 1892 में किया था इन दो साइंटिस्ट ने। अब क्लास इन दो साइंटिस्ट ने चेक करने के लिए कि हमारे पास एपीजेनेसिस करेक्ट है या फिर हमारे पास प्री फॉर्मेशन करेक्ट है। अब class both use fertile egg to divide to a two cell stage. अब क्लास दोनों ने क्या किया, सबसे पहले फर्टाइल एग को यूज़ किया, उनके अंदर थोड़ी सी डेवलपमेंट करवाई जब तक कि वो टू सेल्ड स्टेज के अंदर कन्वर्ट नहीं हो गई, यानी कि उनके अंदर सेल डिवीजन हो गई और वो टू सेल स्टेज के अंदर कन्वर्ट ना हो गए। जो रॉक्स था हमारे पास उसने क्या किया था, उसने एम्ब्रियोनिक एग यूज़ किया था, एम्ब्रियोनिक एग को डिवाइड करवाया था टू सेल स्टेज के अंदर। जो क्लास हमारे पास ड्रीश था उसने एकाइनोडर्म का एग यूज़ किया था और सेपरेट करवाया था डिवाइडिंग सेल के अंदर, यानी कि two cells, two cell structure के अंदर डिवाइड करवाया था। अब क्लास एंटायर एनिमल जो सा था वो develop from single cell support epigenesis. दोनों ने किसको सपोर्ट किया, पूरे के पूरे सेल ने एपीजेनेसिस को सपोर्ट किया। एपीजेनेसिस हमारे पास क्या था कि जो एम्ब्रियो का एग का मटेरियल होता है उसके अंदर सारे जो है वो एम्ब्रियो को बिल्ड करने का इंफॉर्मेशन स्टोर होती है। और जो class portion of the cell था सिर्फ उसने सपोर्ट किया था प्री फॉर्मेशन को। रिजल्ट क्लास क्या आया, जो रॉक्स था उसने क्या किया था, रॉक्स ने कहा था फॉर्मेशन, रॉक्स का रिजल्ट उसने क्या निकाला, formation of a half embryo called hemi embryo. उसकी क्या हुई थी, हाफ एम्ब्रियो फॉर्मेशन हुई थी जिसे हेमी एम्ब्रियो कहते थे। और क्लास जो ड्राइश था इसने क्या कहा था, ईच सेल के हर एक सेल के अंदर इतनी पोटेंशियल होती है कि वो डेवलप करे, एक पूरा का पूरा इंटायर ऑर्गेनिज्म डेवलप करे, यानी कि क्लास हर सेल के अंदर उसके भी मुताबिक जेनेटिक इन्फॉर्मेशन स्टोर हुई होती है। जो क्लास डिश था, सॉरी ड्राइश था, उसका अंदर क्लास उसका जो काम था मोर करेक्ट, वो ज़्यादा करेक्ट था। अब क्लास यहाँ पे embryology में हमारे पास हमारे पास क्या होते हैं, एनिमल की डेवलपमेंट को फर्टाइल एग से फॉर्मेशन ऑफ मेजर ऑर्गन, जब पूरा ऑर्गन सिस्टम उसके अंदर डेवलप ना हो जाए उसको हम लोग embryology कहते हैं, उसकी स्टडी को। और क्लास राउक्स ड्राइश और दूसरे जो उनसे साइंटिस्ट थे वो क्लास हमारे पास embryology की जो बिगनिंग है उसके अंदर जो सारे एक्सपेरिमेंट करके उसकी बिगनिंग जो उनसी थी वो इन इन दो साइंटिस्ट के ऊपर यानी कि मेनली बेस्ड करी है, यानी कि इन दो साइंटिस्ट ने क्या किया, embryology को ज़्यादा स्टडी किया। नेक्स्ट क्लास फर्टिलाइजेशन क्या होता है। अब क्लास डिफरेंट एनिमल्स के अंदर उन्होंने कहा डिफरेंट मैकेनिज्म होता है सेक्स का और रिलीज ऑफ एग का। अब क्लास यानी कि वो स्पर्म जो से हैं वो किस तरह एंटर करते हैं और किस तरह जो सा एग है वो रिलीज करता है। अब क्लास फर्टिलाइजेशन के अंदर होता क्या है, जो स्पर्म होता है, अब क्लास ये एग है यहाँ पे हमारे पास, अब क्लास एग का जो कोट होता है वह जेल लाइक कोट होता है एग का, जो प्रोटीन से और पॉलीसेक्राइड से, पॉलीसेक्राइड हमारे पास क्या होते हैं, कार्बोहाइड्रेट होते हैं, इन दोनों से मिलके बना होता है। अब क्लास स्पर्म ने क्या करना होता है, इसके अंदर हमारे पास वो है जो हमारे पास ब्लास्टूला है जिसको क्या करना है, फर्टिलाइज करना है, इसके अंदर प्रेजेंट है। तो क्लास इस, ये क्या करेगा, जो क्लास स्पर्म होता है एंटर स्पर्म है, स्पर्म की को एंटर करने के लिए उसके ऊपर एक उसके हेड के ऊपर जिसको हम लोग कहते हैं एक्रोसोम, एक्रोसोम सोम जो सा होता है स्पेशल ऑर्गेनेली होती है स्पर्म के हेड पे वो प्रेजेंट होता है। ये एक्रोसोम क्या करता है, एक एंजाइम रिलीज करता है स्पर्म स्पर्म लाइसिस, स्पर्म लाइसिन जो सा है वो सक्रीट करेगा, जो क्या करेगी, जो क्लास इस जेल लाइक कोट को डिसॉल्व करेगी और स्पर्म जो है वो एंटर हो जाएगा। ये क्लास हमारे पास उसका हेड के ऊपर एक्रोसोम प्रेजेंट है ऑर्गन।
अब क्लास ह्यूमंस के अंदर 80 मिलियन स्पर्म पर इजैकुलेशन, यानी कि एक दफ़ा जब इजेक्ट करते हैं तो क्लास 80 मिलियन स्पर्म जो उनसे हैं वो एंटर होते हैं। और क्लास उन्होंने कहा मैनी स्पर्म यूज टू, लेकिन क्लास इसको हम लोग क्या कहेंगे, ये ये क्या है, ये तकरीबन अनफर्टिलिटी के करीब है, यानी कि क्लास ये किसी भी एग को फर्टिलाइज करने के लिए बिल्कुल नाकाफ़ी है। क्यों? क्योंकि 80 मिलियंस में से बहुत ज़्यादा स्पर्म जो उनसे हैं वो यूज़ हो जाएंगे जेल कोट ऑफ एग के जेल कोट को डिजोल्व करने के लिए। बहुत ज़्यादा एग यूज़ स्पर्म यूज़ हो जाते हैं तो पीछे बहुत थोड़े से स्पर्म्स रह जाएंगे, इस वजह से ये। अब क्लास यहाँ पे जो एग का प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के जो बाहर वाली लेयर है उसको हम क्या कहते हैं, विटीलाइन मेम्ब्रेन कहते हैं। विटीलाइन मेम्ब्रेन कहते हैं इसको। अब क्लास अब क्लास एग बाइंडिंग प्रोटीन होती है, एक स्पेशल बाइंडिंग प्रोटीन होती है जो अटैच होती है एक्रोसोमल सरफेस के साथ। एक्रोसोम यानी कि क्लास स्पर्म का जो हेड होता है उसको हम क्या कहते हैं, एक्रोसोम। उसकी सरफेस के ऊपर एग बाइंडिंग प्रोटीन प्रेजेंट होती है। ये क्या करती है क्लास, स्पर्म को अटैच करती है, एग की वाइटलाइन लेयर के साथ अटैच कर देती है। अब ये दोनों क्लास आपस में फ्यूज़ होंगे और क्लास स्पर्म जो उनसे होता है एंटर हो जाएगा। अब क्लास स्पर्म के जो बाकी पार्ट होते हैं माइटोकॉन्ड्रिया, सेंट्रियोल और फ्लैजिला, जो पूरा पार्ट होता है वो एंटर होगा या नहीं होगा वो डिपेंड करता है स्पीशी के ऊपर कि कौन सी, कुछ स्पीशीज़ एंटर करती हैं और कुछ स्पीशी के अंदर एंटर नहीं होता। अब क्लास स्पर्म का और एग का फ्यूज़ होना, उसकी मेम्ब्रेन का फ्यूज़ होना, ये फर्स्ट पार्ट होता है एग एक्टिवेशन का। अब क्लास इससे क्या होता है, ये इंश्योर होता है कि फर्टिलाइजेशन जो सी है वो हो गई है एंड और embryonic development जो सी है वो स्टार्ट हो जाती है एग एक्टिवेशन के अंदर, यानी कि एग जो होता है वो एक्टिवेट हो जाता है स्पर्म के एंटर होते ही। नेक्स्ट क्लास हमारे पास आ जाता है मेम्ब्रेन और कॉर्टिकुलर इवेंट्स आ जाते हैं। अब क्लास इन्होंने कहा है कि हमारे पास क्या होता है, अर्ली चेंजेस इन जाइगोट इसके अंदर आते हैं और साथ में क्लास प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर और साथ में class outer region of cytoplasm के अंदर फर्टिलाइजेशन जो, अब क्लास फर्टिलाइजेशन जो सी है वो सिंगल स्पर्म से हो, यानी कि सिर्फ एक ही स्पर्म फर्टिलाइजेशन करवाए, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर मल्टी फर्टिलाइजेशन हो गई, यानी कि बहुत ज़्यादा स्पर्म ने अगर फर्टिलाइजेशन करवा दिया एंटर होकर, तो क्या होगा, जेनेटिक इम्बैलेंस शुरू हो जाएगा और नॉन वायेबल एम्ब्रियो बनेगा। अब क्लास नॉन वायेबल एम्ब्रियो क्या होता है, नॉन वायेबल क्लास एक डिलीवर फीटस होता है, यानी कि क्लास वो डिलीवर तो हो जाता है लेकिन क्लास वो कभी भी ज़िंदा नहीं रह पाता और यह कोई भी टेक्नोलॉजी या कोई भी अभी तक ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं बनाई गई जो नॉन वायेबल एम्ब्रियो को सर्वाइव करने में उसकी हेल्प वगैरह हो सके। अब क्लास जैसे ही स्पर्म हमारे पास आएंगे, जो हमारे पास माइक्रो विलाय होते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन के, यहाँ पे हमारे पास शो नहीं हो रहे, यहाँ पे प्लाज्मा मेम्ब्रेन के पास प्रेजेंट होते हैं माइक्रो विलाय, वो क्या करेंगे क्लास ओवियम के यानी कि एग के, तो क्लास वो क्या करेंगे सिंगल स्पर्म को रैप कर लेंगे, एक ही स्पर्म को रैप कर लेंगे यानी कि उसको पकड़ लेंगे, कवर कर लेंगे। और क्लास से जो हमारे पास होते हैं माइक्रो विलाय होते हैं वो माइक्रोफिलामेंट के बने होते हैं, जैसे ही माइक्रोफिलामेंट कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो क्लास ये एग स्पर्म जो होता है वो एग साइटोप्लाज्म के अंदर चला एंटर हो जाएगा, एग के साइटोप्लाज्म के अंदर एंटर हो जाएगा।
अब क्लास मिली सेकंड्स के अंदर, यानी कि सेकंड से भी कम टाइम के अंदर जो है, जैसे ही एक स्पर्म पेनिट्रेट हो जाएगा, एंटर हो जाएगा, फ़ौरन क्लास जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगी उसके अंदर आयोनिक चेंजेस आना शुरू हो जाएंगे। जैसे क्लास किसी भी नर्व नर्व होते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन की, जब हम लोगों ने नर्वस सिस्टम के अंदर पढ़ा था, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन की जो सी होती है आयोनिक कंसंट्रेशन चेंज होती है तो एक नर्व जनरेट होती है। तो क्लास इसकी भी जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन की कंसंट्रेशन होगी वो आयंस जो से होंगे वो क्या इस तरह चेंज होंगे कि क्लास जो से ये इम्परमिएबल हो जाएगी स्पर्म को, यानी कि क्लास दूसरे स्पर्म जो से होते हैं वो एंटर नहीं हो पाएंगे, क्योंकि ये क्या करेगा, फॉर्मेशन ऑफ प्रोटेक्टिव इन्वेलप बना देगा अराउंड एग, उसको हम क्या कहेंगे, फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन, और क्लास वो बाकी स्पर्म्स को उसके अंदर एंटर नहीं होने देगी।
अब क्लास फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन जो है ये क्या करेगा, कॉर्टिकुलर ग्रैन्यूल बना देगा। ये इसने ग्रैन्यूल यानी कि ग्रैन्यूल कहते हैं क्लास दानों को, और कहाँ पे बनाएगा क्लास एग की प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ये वाली लेयर, इसके आगे क्लास हमारे पास होते हैं, यहाँ पे हमारे पास होती है वाइटिलाइन लेयर। तो क्लास ये वाइटिलाइन लेयर और साथ में प्लाज्मा मेम्ब्रेन के मिड में इसने क्या बना दिए, ग्रैन्यूल्स बना दिए। अब क्लास ये ग्रैन्यूल क्या करेंगे, ये अलो करेंगे वाटर को इन इस स्पेस के अंदर जहाँ पे खुद प्रेजेंट होंगे प्लाज्मा मेम्ब्रेन और वाइटिलाइन मेम्ब्रेन के मिड में। इससे क्लास इन्होंने कहा क्या होगा, जो वाइटिलाइन लेयर होगी, जो क्लास हमारे पास ग्रैन्यूल के अंदर प्रोटीन प्रेजेंट होगी वो थिक कर देगी, यानी कि थिक का मतलब होता है उसको और ज़्यादा थिक कर देना, और क्लास स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेगी, यानी कि मजबूती प्रोवाइड करेगी वाइटिलाइन लेयर को। और क्लास ये सारा रिएक्शन जो है वो हमारे पास वन टू टू मिनट्स के अंदर जो है कंप्लीट होगा फर्टिलाइजेशन के बाद।
नेक्स्ट क्लास हमारे पास आ जाता है मेटाबॉलिक एंड न्यूक्लियर इवेंट्स। उन्होंने कहा आयोनिक चेंज जैसे ही क्लास होगा, क्योंकि आयोनिक चेंज हुआ था, पीएच और क्लास जाइगोट की फिजियोलॉजी के अंदर भी चेंज आना शुरू हो जाएगा, पीएच भी चेंज होगी और जाइगोट जो होता है उसके उसकी स्ट्रक्चर के अंदर चेंज आना शुरू हो जाएगा, डीएनए रेप्लिकेट होगा और class rate of protein synthesis ज़्यादा हो जाएगी। रेट ऑफ प्रोटीन जो सी है क्लास इस वजह से फर्टिलाइजेशन के दौरान उस वो ज़्यादा उसकी ज़रूरत होती है। क्यों? क्योंकि need to grow new cell for enzyme, ताकि क्लास न्यू सेल्स बने जो कि प्रोटीन के बने होते हैं, जो एज अ एंजाइम यूज़ होते हैं। और दूसरा क्लास हमारे पास न्यू स्ट्रक्चर बने, स्ट्रक्चरल प्रोटीन बने, जो क्या करें, जिससे क्लास माइटोटिक स्पिंडल बनते हैं, जो कि क्लास क्रोमोसोमल स्ट्रक्चर के अंदर यूज़ होते हैं, क्योंकि क्रोमोसोम के अंदर क्लास हमें पता है स्पिंडल फाइबर्स होते हैं। तो क्लास उसके बनाने के लिए और कुछ एंजाइम्स बनाने के लिए हमें प्रोटीन की ज़रूरत पड़ती है। इस वजह से क्लास फर्टिलाइजेशन के दौरान क्या होगा, प्रोटीन जो सी होती है वो उसकी सिंथेसिस ज़्यादा हो जाएगी। लिटिल मैसेंजर आरएनए क्लास वो भी जाइगोट के अंदर सिंथेसाइज होगा, क्योंकि क्लास मैसेंजर आरएनए क्या करता है, एग के अंदर एक्टिवेट करवाता है और डायरेक्ट करवाता है formation of bulk of protein, यानी कि फॉर्मेशन ऑफ प्रोटीन को एक्टिवेट करवाता है, डायरेक्ट करवाता है मैसेंजर आरएनए। और class synthesis in early stage embryonic development, ये सारी embryonic development की जो अर्ली स्टेजेस होती है जिसमें सारी सिंथेसिस हो रही होती है उसको क्या कहते हैं, मैटरनल डोमिनेंस बोलते हैं।
अब क्लास जहाँ पे हमारे पास मैटरनल डेवलपमेंट सारी हो रही होती है, उस पोर्शन को हम क्या कहते हैं? एनिमल पोल बोलते हैं। और क्लास एनिमल पोल जो सा होता है, वो उन्होंने कहा उसके अंदर लेस यॉक होती है और मोर माइटोस मोर माइटोकॉन्ड्रिया और राइबोसोम जो सी होती हैं एनिमल पोल में प्रेजेंट होती हैं। और क्लास इन्होंने कहा ये मोर एक्टिव मेटाबॉलिकली ज़्यादा एक्टिव होता है, यानी कि इसमें ज़्यादा प्रोसेसेस हो रहे होते हैं as compare to vegetal pole यानी कि एग का जो वेजिटल पोल होता है उसकी निस्बत एनिमल पोल जो सा होता है वो ज़्यादा एक्टिव होता है। अब क्लास नेक्स्ट हमारे पास टॉपिक यहाँ पे embryonic development और साथ में cleavage and egg type start हो जाता है। अब क्लास embryonic development सबसे पहले देखते हैं, उन्होंने कहा बिलियंस ऑफ एग जो उनसे होते हैं वो क्या, जो क्या करते हैं, एग को एडल्ट में डिवाइड करते हैं। वो अराइज होते हैं जाइगोट से, जाइगोट के अंदर प्रेजेंट होते हैं, जो अब क्या करेंगे उसको एडल्ट एनिमल के अंदर कन्वर्ट करेंगे। अब क्लास क्लेवेज शुरू हो जाती है, यानी कि डिवीजन शुरू हो जाती है इन सेल्स के अंदर। Cell division that occur during embryonic development and the cell produced सबसे बाय क्लेवेज। अब क्लास उन्होंने कहा embryonic development से क्या होगा, सेल के अंदर डिवीजन शुरू हो जाती है और सेल क्लेवेज होते हैं, यानी कि क्लेवेज का मतलब होता है सेल के अंदर डिवीजन जो सी होती है, तो हमारे पास न्यू सेल जो बनता है उसे कहते हैं ब्लास्टोमियर। उन्होंने कहा क्लास ब्लास्टोमियर सिंक्रोनिकली प्रोड्यूस करेगा फोर सेल्ड एम्ब्रियो। सिंक्रोनिकली का मतलब होता है सिम्यूटेनियसली, खुद खुद ब खुद ही जो सा होता है उसके अंदर क्लास डिवीजन वगैरह होगी और वो प्रोड्यूस करेगा four cell embryo. As more blastomere produce division become asynchronic. अब क्लास हमारे पास जो है उन्होंने कहा एम्ब्रियो की अर्ली embryology में एम्ब्रियो जो सा होता है उसका ओवरऑल साइज तो इंक्रीज नहीं होगा, लेकिन क्लास ब्लास्टोमियर उल्टा उसके अंदर डिवीजन होगी सेल के अंदर और वो छोटा होता जाएगा। और क्लास जो हमारे पास पोर्शन ऑफ दी जो पोर्शन होगा डीएनए से साइटोप्लाज्म वाला वो क्या होगा, वो ज़्यादा इंक्रीज करता जाएगा। अब क्लास क्वांटिटी और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ यॉक देखते हैं। अब क्लास ये डिपेंड करता है एग के साइज़ के ऊपर कि उसके अंदर कितनी क्वांटिटी होगी और किस तरह यॉक डिस्ट्रीब्यूट हुई होगी, क्लेवेज पैटर्न के ऊपर कि उसके अंदर क्लेवेज किस तरह हुई है, और लेंथ ऑफ embryonic पीरियड क्या, यानी कि क्लास लेंथ अगर उसने एम्ब्रियो ने एग के अंदर देर तक रहना है या फिर थोड़ी देर के लिए रहना है, तो तीन चीज़ों पे ये डिपेंड करता है क्वांटिटी और distribution of yolk. Yolk class mix होते हैं, प्रोटीन होती है उसके अंदर, लिपिड, लिपिड यानी कि ऑयली पोर्शन, ग्लाइकोजन होता है उसके अंदर, और class food for developing embryo. ये जो होता है ये तीनों चीज़ें क्या करती हैं, जो एम्ब्रियो की डेवलपमेंट के लिए उसको फूड प्रोवाइड कर रही होती है, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती हैं। अब क्लास वो एनिमल जिनके अंदर स्मॉल अमाउंट ऑफ यॉक होता है have larval stage that begin to feed after that begin to feed after brief period of embryonic development. अब क्लास उन्होंने कहा उसकी जो लार्वल स्टेज होती है उसमें क्या होता है, उसमें ब्रीफ ब्रीफ पीरियड होता है हमारे पास, कि बहुत ही छोटा पीरियड होता है embryonic development का, during which yolk is entirely absorb, जिसके अंदर ये जो थोड़ी सी यॉक होती है वो सारी की सारी एब्जॉर्ब हो जाती है। कुछ एनिमल्स के पास क्लास embryonic development का यानी कि एग जो के अंदर जो एग शेल के अंदर जो एम्ब्रियो होता है वो बहुत ही लार्ज पीरियड के लिए रहता है, काफ़ी टाइम के लिए रहता है। इस वजह से क्लास उनकी जो अमाउंट ऑफ यॉक होती है वो भी ज़्यादा होती है, ताकि क्लास उसकी उसको न्यूट्रिशन मिलती रहे। कुछ एनिमल्स के अंदर class long period of लॉन्ग पीरियड embryonic development का होता है, उससे भी ज़्यादा लॉन्ग होता है। तो क्लास इसके अंदर क्या होता है, वो नरिशमेंट जो सा होता है वो उस एग वगैरह से नहीं लगता है, एम्ब्रियो जो सा होता है वो लेता है प्लेसेंटा से, या फिर क्लास कोई दूसरे स्पीशीज़ के अंदर, ह्यूमन के अंदर प्लेसेंटा से, या फिर दूसरी स्पीशीज़ स्पीशीज़ के अंदर फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक का कोई पार्ट जो सा होता है वो फर्दर मॉडिफाई हो जाता है, उससे वो क्या लेगा, उसके अंदर प्रेजेंट होगा। तो क्लास इसके अंदर सबसे पहले हम लोगों ने बताना है कि short period of yolk, large period of yolk, फिर प्लेसेंटा का बताना है। नेक्स्ट क्लास हमारे पास आ जाता है क्लेवेज पैटर्न। अब क्लास क्लेवेज पैटर्न जो सा है, क्लेवेज पैटर्न यानी कि क्लास जो सेल है, जो एम्ब्रियो है हमारे पास, जो वो है embryonic development के अंदर डिवीजन किस तरह होगी। यॉक उसके अंदर क्योंकि क्लास प्रेजेंट होता है, उन्होंने कहा यॉक जो सा होता है उसके ऊपर डिपेंड कर रही होती है क्लेवेज पैटर्न। अगर क्लास एग जो सा होता है वो इवनली डिस्ट्रीब्यूट करता है, यानी कि बराबरी पे एग शेल के अंदर सारे यॉक को डिस्ट्रीब्यूट करे, तो क्लास क्लेवेज पैटर्न में जो हमारे पास होता है यूनिफॉर्म साइज ब्लास्टोमियर बनेगा, यानी कि क्लास यूनिफॉर्म साइज होगा, ना बड़ा होगा ना छोटा होगा, नॉर्मल होगा। जबकि क्लास अगर एग ने या अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन की यॉक की, तो क्लेवेज पैटर्न जो सा है उन्होंने कहा अनइवन ब्लास्टोमियर बनेगा हमारे पास। अब क्लास अगर यॉक जो सी है वो नॉर्मल होगी एग के अंदर, तो क्लास क्लेवेज जो सी है बड़े आराम से एग के अंदर जो सी है वो पूरे एग की क्लेवेज जो सी है, एम्ब्रियो की जो सी क्लेवेज है वो कंप्लीट होगी, उसको हम लोग कहेंगे होलोब्लास्ट बोलेंगे। अगर क्लास यॉक इतना लार्ज अमाउंट का यॉक है कि क्लास क्लेवेज जो सी है वो सेल डिवाइड हो ही नहीं पा रहे एम्ब्रियो के अंदर, तो क्लास इसको हम इस क्लेवेज को क्या कहेंगे, मीरोब्लास्ट कहेंगे। और एम्ब्रियो जो सा है क्लास वो डेवलप करेगा टॉप पे या फिर अराउंड, यानी कि क्लास ये हमारे पास अगर एग है तो ये क्या करेगा, ऊपर टॉप पे डेवलप करेगा, या फिर क्लास हमारे पास क्या करेगा, ये अराउंड ये वाले पोर्शन पे करेगा, क्योंकि मिड में क्या large amount of yolk present होगी। और उसके बाद क्लास अदर क्लेवेज पैटर्न देखते हैं। अब क्लास दूसरे क्लेवेज पैटर्न के अंदर, अब क्लास दूसरे क्लेवेज पैटर्न के अंदर ये डिपेंड करता है माइटोसिस जब उनके अंदर होगी तो स्पिंडल फाइबर जो उनसे होंगे, जो माइटोटिक स्पिंडल होंगे, उनकी पोजीशन कौन सी होगी, यानी कि क्लास उनकी माइटोसिस के अंदर जो एग जो होगा पोर्शन उसके अंदर उसकी ओरिएंटेशन किस तरह है। नेक्स्ट है degree of which fate of early blastomere. उन्होंने कहा क्लास किस डिग्री से ब्लास्टोमियर जो है वो डिवाइड हुआ हुआ है, जैसे ऊपर हम लोगों ने देखा था इवनली या अनइवन डिवाइड हुआ हुआ है, फेट कहते हैं पोर्शन को, तो क्लास किस डिग्री से हमारे पास जो ब्लास्टोमियर का सारा पोर्शन है वो डिवाइड हुआ हुआ है। अब क्लास हमारे पास आ जाते हैं। अब क्लास उन्होंने कहा ये सारे के सारे जो सी हैं सारी डेवलपमेंटल डिफरेंसेस जो आती हैं ये असल में रिफ्लेक्ट कर रही हैं difference in ecological history of animal group को, यानी कि क्लास वो जो एनिमल जिनके अंदर डिफरेंसेस आ रहे हैं वो कौन से एनिमल ग्रुप से इवॉल्व हुए हुए हैं, ये क्लास उसको क्या करती है, रिफ्लेक्ट करती है। Number one class pattern of cleavage where. अब क्लास फर्स्ट में हमारे पास इकोलॉजिकल लाइनेज हम लोग देखते हैं। इसमें इन्होंने कहा जब ब्लास्टोमियर जो है वो क्लास डायरेक्टली ओरिएंटेड हो जाएगा, यानी कि डायरेक्टली जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, ये हमारे पास लाइनेज आ जाती है अकाइनोडर्म की और कॉर्डेट्स की। दूसरा क्लास हमारे पास एक पैटर्न ऑफ क्लेवेज इन्होंने बताया हुआ है, जब क्लास ब्लास्टोमियर का जो अपर टायर होगा वो क्लास ट्विस्ट हो जाएगा ब्लास्टोमियर के ही लोअर टायर के साथ,
तो क्लास इन्होंने कहा ये किस किस, किन ऑर्गेनिज्म की एवोल्यूशनरी लाइनेज आ जाती है? एनिलिड्स की एनिलिड्स की और साथ में रिथ्रोपोड की। दोनों इंसेक्ट होते हैं, बस एनिलिड्स सेगमेंटेड वॉर्म्स होते हैं और ये हमारे पास इंसेक्ट्स होते हैं। एनिलिड्स क्लास हमारे पास सेगमेंटेड वॉर्म्स होते हैं, सेगमेंटेड जिनकी बॉडी का पोर्शन बना होता है, वॉर्म्स को कहते हैं। और नेक्स्ट हमारे पास एरिथ्रोपोड्स होते हैं इंसेक्ट्स को। नेक्स्ट क्लास हमारे पास आ जाता है primary germ line and their derivatives. अब क्लास एम्ब्रियो के अंदर एम्ब्रियोनिक सेल जो उनसे होते हैं, या एक लेयर होती है या फिर ब्लॉक ऑफ एम्ब्रियोनिक सेल होते हैं, जिससे क्या होता है टिश्यू टिश्यू बनते हैं, टिश्यू कंबाइन हो गए फिर ऑर्गन बनाते हैं। और क्लास इस पूरी लेयर को हम लोग उस ब्लॉक को या लेयर ऑफ सेल्स को हम लोग क्या कहते हैं, प्राइमरी जर्म, जर्म लाइन बोलते हैं। अब क्लास वो स्टेज जब क्या होता है ये अनडिस्क्रिप्ट फॉर्म यानी कि अर्ली एम्ब्रियो के जो अनडिस्क्रिप्ट फॉर्म होगी जब सारे ऑर्गन्स नहीं बने होंगे to their form in late embryo by adult stage. तो और क्लास लेट एम्ब्रियो के अंदर जब उसके सारे ऑर्गन्स बन गए होंगे, इस को, इस पूरे प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, डिफ्रेंशिएशन बोलते हैं। अब class germ primary germ line की लेयर्स को स्टडी करते हैं। नंबर वन हमारे पास आ जाता है एक्टोडर्म। एक्टोडर्म क्लास हमारे पास फर्स्ट लेयर होती है, ये give rise to outer body wall, outer body wall को डेवलप करती है। नेक्स्ट क्लास मिड लेयर होती है mesoderm. Mesoderm give rise to tissue between ectoderm और एंडोडर्म। एक्टोडर्म और एंडोडर्म के दरमियान में टिश्यूज बनाती है। नेक्स्ट क्लास मेसेनकाइमा। मेसेनकाइमा जो है क्लास अनडिफरेंशिएटेड मीजोडर्म, मीजोडर्म के अंदर ही प्रेजेंट होती है और ये क्या होती है, मसल बनाती है, उसके बाद ब्लड, ब्लड वेसल्स बनाती है, स्केलेटन एलिमेंट और कनेक्टिव टिश्यू बनाती है एक्टोडर्म और एंडोडर्म के दरमियान में। और क्लास एंडोडर्म सबसे लास्ट लेयर होती है, inner lining of digestive tract हमारे पास किसका बनता है, एंडोडर्म का। तो ये क्लास एम्ब्रियो जो है, ये जो टोटल हमारे पास लेयर्स हैं, थ्री लेयर्स हैं, ये क्या बनाती हैं, ये थ्री लेयर्स जो सी हैं ये एम्ब्रियो को डेवलप कर रही होती हैं।